नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel. तो देखो फ्रेंड्स, आज हम बातचीत करने वाले हैं जिन जिन लोगों को, मतलब कि ये जो बड़े बड़े प्लेयर थे, 700 लोगों को इनकम टैक्स का नोटिस आया है। क्योंकि मैं आपको रीज़न देता हूँ कि क्या हुआ होगा, इसलिए उसे नोटिस किया है। और काफ़ी सारे लोग यहाँ पर क्या है कि पैनिक में है और डरे हुए, जिन जिन लोगों ने इनकम टैक्स नहीं पे किया है या तो इनकम टैक्स के बारे में पता नहीं है। Cryptocurrency के बारे में बातचीत कर रहा हूँ। आने वाले टाइम में मैं खुद टैक्स पे करके बताऊँगा कि इतना अर्निंग है तो इतना ही टैक्स पे करना है और इस इस तरीके से टैक्स पे करना है। बट एक अप्रैल के बाद तो ये कोई पंगा नहीं रहेगा, तब जो अपडेट आएगा तब हम अपडेट करेंगे। अभी के लिए देखो, इन इन जिन जिन लोगों को टैक्स का जो नोटिस आया है उन लोगों को जो रिटर्न भी फाइल करना होगा और जो भी इंटरेस्ट है वो भी देना पड़ेगा और पेनल्टी भी देना होगा मेरे हिसाब से। बाकी देखो फ्रेंड्स, Video शुरू करने से पहले छोटा सा टेलीग्राम अकाउंट है, इसे जरूर ज्वाइन करें। यहाँ पर देखो हमारा एडमिन एक बहुत अच्छा खासा सब्सक्राइबर था, दो दिनों से उसने हैंडल किया है और बहुत अच्छा खासा काम किया है, मुझे बहुत पसंद आया। कंटिन्यू यहाँ पर न्यूज़ अपडेट दिया है और आज के दिन हम लाइव भी करने वाले हैं, तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना। Video को शुरू करते हैं। आप देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो 700 लोगों को, मतलब कि 700 क्रिप्टो इन्वेस्टर को यहाँ पर नोटिस आया है। तो देखो यहाँ पर उन, उन, उन लोगों को क्या क्या प्रॉब्लम हुआ है। सबसे पहले तो उसको पेनल्टी देना होगा, तीस परसेंट टैक्स एंड इंटरेस्ट, मतलब तकरीबन देखा जाए तो ये फोर्टी से फोर्टी फाइव परसेंटेज जितना तो उसको टैक्स पे करना पड़ेगा अब तो, क्योंकि उन लोगों ने टैक्स पे नहीं किया होगा इसलिए ऐसा हुआ होगा। मैं आपको रीज़न देता हूँ कि इन लोगों को ही नोटिस क्यों आया और हमें डरना है या तो नहीं डरना है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ, इन लोगों का जो प्रॉफिट है पाँच लाख रुपए से ज़्यादा होगा, मतलब दस लाख से भी ज़्यादा होगा तभी इसको नोटिस आया होगा, क्योंकि इनकम टैक्स जो डिपार्टमेंट है छोटे मोटे पेमेंट के लिए हाथ नहीं डालती, क्योंकि उसके पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता कि ये दो हज़ार पाँच हज़ार रुपये के लिए हाथ डाले। ये बड़ा मामला होगा इसलिए सब कुछ हुआ होगा। मेरे हिसाब से जो मैं सोच रहा हूँ मैं बता रहा हूँ। बाकी टैक्स पे कर देना चाहिए, हम खुद I T R file कर देते हैं और आपको भी पे करना चाहिए, बट किसको नहीं करना चाहिए वो भी यहाँ पर मैं बता देता हूँ। जिन लोगों को पाँच लाख रुपए या तो उससे नीचे अर्निंग हो रहा है, प्रॉफिट मतलब एक साल का पाँच लाख या तो उससे नीचे कमाया है, इसको डरना ही नहीं है, उसको नोटिस नहीं आएगा। पाँच लाख से ज़्यादा कमाया है बट उसने टैक्स पे नहीं किया है, उसको नोटिस आ सकता है, तो उस लोगों को टैक्स पे करना चाहिए। सीए से बातचीत कर लेना चाहिए कि कैसे कैसे टैक्स पे करना है। ये सात सौ लोगों को इसलिए नोटिस आया होगा, एक और भी रीज़न है कि उसने कमाया होगा तीस लाख चालीस लाख रुपए बट उसने टैक्स पे किया होगा पाँच लाख रुपए का, तो सीधी सी बात है नोटिस तो आना ही है। और दूसरी बात ये भी है कि यहाँ पर इन लोगों ने टैक्स पे ही नहीं किया हो, ऐसा भी हो सकता है, और कमाया ज़्यादा हो, ऐसा भी हो सकता है। बट हमें क्या करना है, पाँच लाख रुपए या तो उससे नीचे भी हम भले ही कमा रहे, ऐसे ही जीरो परसेंट टैक्स पे करते हैं, करने के बाद हमें I T R file कर देना चाहिए।
समझ रहे हो? तो बाकी डरना नहीं है, जो दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख रुपए कमाया है उसको टैक्स पे नहीं करना है, उसको डरने वाली कोई बात नहीं। बाकी जो अभी रूल नया आ रहा है एक अप्रैल के बाद, तब देखा जाएगा क्या है, मैं तब भी आपको सिखाऊंगा। बाकी अभी डरने वाली बात नहीं है। लोगों ने सुना सात सौ लोगों को नोटिस है, बट देखो भाई उन्होंने पाँच दस रुपये नहीं कमाया है, पाँच हज़ार दस हज़ार नहीं कमाया है, एक लाख दो लाख नहीं कमाया है, उन लोगों ने कम से कम पाँच लाख रुपये से ज़्यादा प्रॉफिट किया और टैक्स पे नहीं किया, तो वो प्रॉब्लम है, इसलिए हो सकता है। और ऐसे तो पकड़े नहीं है, यहाँ पर हमारे एक्सचेंज वालों ने बताया होगा, क्योंकि वो डेटा दिया होगा ऊपर गवर्नमेंट को, तभी तो ये नोटिस आया है, वरना गवर्नमेंट को क्या पता कितने ट्रांजैक्शन हुए, या तो उसने बैंक में ज़्यादा विड्रॉ लिया होगा और टैक्स पे नहीं किया होगा, ऐसा हो सकता है मेरे मुताबिक। बाकी आपको डरना नहीं है, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और आपको क्या है कि पाँच लाख रुपया तो उससे नीचे कमा रहे तो सीए से बात करो, नील फाइल रिटर्न कर सकते हैं। बाकी डरने वाली बात नहीं, ये तो हम दिखा सकते हैं कि पाँच लाख रुपए कमाया है, बट उससे ज़्यादा कमाए उसको तो कंपलसरी टैक्स पे ही करना पड़ेगा, वरना हम फंस सकते हैं, कभी भी नोटिस आ सकता है। और पाँच लाख रुपए से जो नीचे है उसे कोई घबराने वाली बात नहीं है। Good bye.